बारिश के बाद दोस्तों इस फर्टिलाइज़र का यूज अगर हम अपने hibicus के प्लांट्स में करते हैं, चाहे वो देसी hibicus हो या हाइब्रिड, तो यकीन मानिए वो फूलों से लदा रहता है हमारा hibicus. और मैं अपनी वीडियो हमेशा शेयर करती रहती हूँ कि मेरे जितने भी hibicus है, चाहे देसी हो या हाइब्रिड, हमेशा फूलों से भरा रहता है। और ये बिल्कुल फ्री का फर्टिलाइज़र है जो हमारे सबके घर के किचन में आसानी से मिल जाता है। तो इसे यूज करके देखें दोस्तों, ये जनवरी तक आपको देसी hibicus के फ्लावरिंग कराते रहता है। और मैंने पिछले साल भी इसका यूज किया था, जिसका रिजल्ट मैंने आप लोग के साथ शेयर किया था। तो इसको कैसे बनाते हैं, कैसे इसको अप्लाई करते हैं अपने सारे अपने सारे hibicus के प्लांट्स में, तो देखते हैं ये फ्री का फर्टिलाइज़र के कैसे बनाती हूँ और कैसे अपने पौधों पर इस्तेमाल करती हूँ। ये बहुत काम का वीडियो है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा कि कैसे मैंने इसको अपने hibicus के प्लांट्स में डाला है और क्या रिजल्ट मिला है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। दोस्तों, अगर हमारा hibicus का प्लांट्स जो जो है वो ऐसे ही सुंदर सुंदर हमेशा फूलों से भरा रहे तो कितना खूबसूरत लगता है हमारा गार्डन। ये मेरे पास देखिए रेड कलर का hibicus है, वैसे तो बहुत सारे कलर के मेरे पास हैं और जितने भी कलर के हैं वो सारे इसी तरह खिलते रहते हैं और इसकी वीडियो मैं हमेशा शेयर करती रहती हूँ। तो ये जो मेरा फ्लावर है देसी hibicus का, वो दिसंबर जनवरी तक बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। अभी सितंबर का महीना चल रहा है दोस्तों, और सितंबर के महीने में तेज़ धूप होती है क्योंकि बारिश का मौसम ख़त्म होने वाला रहता है, जिससे जब धूप निकलती है तो बहुत तेज़ धूप निकलती है, जिससे कि हमारे जितने भी hibicus के प्लांट्स हैं उसकी पत्तियाँ पीली होने लगती है और पीली होकर गिरने लगती है। तो जब पत्तियाँ गिरेगी तो केवल ब्रांच ही बच जाता है, जिससे कि फूल खिलने की क्षमता ख़त्म हो जाती है। और बारिश के बाद दोस्तों मिली बग्स का अटैक बहुत ज़्यादा हो जाता है hibicus के प्लांट्स में, जिससे कि कलियाँ तो बनती है लेकिन उसको फूल नहीं बनने देता है। सारे मिलीबग्स का जो अटैक होता है वो ख़त्म कर देता है मिल कलियों को, जिससे कि फूल नहीं खिल पाता है। तो इसमें हमेशा कुछ ना कुछ हमें काम करना पड़ता है, खासकर बारिश के बाद दोस्तों। तो आज मैं आप लोग के साथ hibicus को मैं अपने कैसे केयर करती हूँ कि इतने खूबसूरत फूल खिलते रहते हैं और वो भी दिसंबर जनवरी तक। वैसे तो फरवरी मार्च से फिर से इसकी प्रूनिंग करते हैं फरवरी में, और उसके बाद से फिर मार्च से नवंबर तक ही इसमें फूल खिलता है। लेकिन जितने मेरे hibicus के प्लांट्स हैं उसमें मेरा दिसंबर जनवरी तक फूल खिलता है। तो चलिए इसको कैसे मैं मेंटेन करती हूँ आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहली बात है दोस्तों कि कोई भी hibicus का प्लांट्स हो तो उसको फुल्ली सनलाइट चाहिए। अगर एक दो घंटे की सनलाइट अगर मिलती है तो इसमें फूल खिलना तो दूर की बात है, इसमें जितने पत्तियां हैं वो भी नहीं बन पाती हैं, वो पत्तियां झड़ जाती हैं, केवल ब्रांच लग जाता है। जब पत्तियां ही नहीं रहेंगी तो फूल कैसे बनेगा? तो इसके लिए इसको कम से कम छः सात घंटे की धूप चाहिए। और यहाँ पर देखिए मेरा ये रोज़ hibicus है, इसमें भी हैवी फ्लावरिंग हो रखा है। तो इसी तरह सारे फ्लावरिंग करता है। तो इसको तेज़ धूप में रखें ताकि इसके जितने भी पोषक तत्व है, धूप से भी इसको पोषक तत्व मिलता है और जब धूप इसको मिलता है तो ये फूलों से लद जाता है।
तो ये तो हुई दोस्तों फूलों की बात। और इसको आ, मिट्टी की कैसी चाहिए? मिट्टी भी इसको बहुत ही अच्छी पोरस चाहिए। अगर बारिश के बाद मिट्टी वैसे भी हार्ड हो जाती है, क्योंकि बारिश के मौसम में हम गुड़ाई नहीं कर पाते हैं अपने प्लांट्स की, तो मिट्टी हार्ड हो जाती है। तो जब बारिश का मौसम ख़त्म हो जाता है तो अपने hibicus के प्लांट्स की मिट्टी को हमेशा गुड़ाई करते रहे, ताकि उसकी मिट्टी बिल्कुल हल्की और मुलायम बनी रहे, जिससे कि इसको सारे पोषक तत्व मिल सके। मिट्टी में हमेशा चींटियाँ जो लगती है, मिलीबग्स लगते हैं, उनका अटैक ख़त्म हो जाता है। इस तरह देखिए ये कलियाँ गिर जाती हैं। मिट्टी में भी अगर हमारा चींटियाँ लग जाती है तो उससे भी सारी कलियाँ गिर जाती है। तो मिट्टी को भी देखते रहना है और मिट्टी में भी हमें कुछ ऐसे जैसे नीम खली का मिट्टी में डाल देंगे ताकि जितनी भी चींटियाँ हैं वो ख़त्म हो जाती है। तो मिट्टी की भी देख रेख बहुत ज़रूरी है दोस्तों। और तीसरी बात है इसके लिए पानी। पानी अगर तेज़ धूप है, अगर हम पानी नहीं डालते हैं तो भी इसकी पत्तियाँ पीली होने लगती है और इसकी पत्तियाँ पीली होकर गिरने लगती है। वैसे तो अगर हम प्लास्टिक के गमले में लगा रहे हैं तो बहुत जल्दी मिट्टी सूख जाती है, लेकिन अगर सीमेंट या फिर मिट्टी के गमले में लगा रहे हैं तो वो उसकी मिट्टी नीचे से नमी बनी रहती है। तो देखें कि ऊपर का जो हमारा मिट्टी का लेयर है वो सूख गया है और नीचे हमारी मिट्टी नमी है, तो थोड़े बहुत पानी की आवश्यकता पड़ती है अभी बारिश के बाद। वैसे तो मई जून के महीने में बहुत ही ज़्यादा इसको पानी चाहिए, क्योंकि दोनों टाइम पानी डालना पड़ता है। लेकिन अभी जो मौसम है, क्योंकि रात में नमी युक्त मौसम हो जाता है, रात में बिल्कुल मौसम ठंडा और अच्छा हो जाता है, जिससे हमारे प्लांट्स को नमी मिलती रहती है। तो इसको एक ही टाइम पानी डालें, लेकिन पानी इसको डालना ज़रूर है। तो पानी भी इसको अच्छे से चाहिए। और चौथी बात है दोस्तों कि इसको जब मिली बग्स का अटैक हो जाता है तो हम इसमें कौन सा फटी कौन सा स्प्रे करें। वैसे जब जो मैं स्प्रे करती हूँ, जो मैं अपने hibicus के प्लांट्स में डालती हूँ, देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी शाइनिंग है, क्योंकि मैं इसमें अपने जो मैंने यूज किया है, जो मैं इसमें उपयोग करती हूँ, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मैं इसमें डालती हूँ नीम नीम ऑयल और फंगिसाइड का स्प्रे, क्योंकि दोनों को मिक्स करके मैं हमेशा अपने प्लांट्स में डालती हूँ। और दोनों का यूज मैं जब मिला के करती हूँ तो मैं अपने प्लांट्स में गजब का ग्रोथ देखती हूँ। और कोई भी मेरा देखिए, कोई भी प्लांट्स में कहीं भी चींटियाँ नहीं है, कहीं भी मिली बग्स का अटैक नहीं है। तो मैं ये यूज करके मैंने देखा है कि इसके अलावा दोस्तों जो पेस्टिसाइड मैं बनाती हूँ वो अदरक लहसुन का और मिर्ची का पे पेस्टिसाइड बनाती हूँ, उसका भी स्प्रे करने से बहुत जल्दी चींटियों और मिलीबग्स का अटैक ख़त्म हो जाता है। और हमारे किचन में जो होता है बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में आधा चम्मच डाल के स्प्रे करने से उससे भी बहुत जल्दी मिलीबग्स ख़त्म हो जाते हैं। सारे प्लांट्स में वो अगर हम डालें तो सारे प्लांट्स, जितने भी प्लांट्स में मिलीबग या चींटियाँ लगती हैं या इंसेक्ट वगैरह लगता है, वो सब ख़त्म हो जाते हैं और प्लांट्स बहुत हेल्दी रहता है। तो इस तरह बहुत ही आसानी से मिलीबग्स का खात्मा हो सकता है। और दोस्तों, अब बारी आती है कि इन सारे प्लांट्स में अभी सितंबर के बाद जो तेज़ धूप निकलती है और मौसम का ठंडा, रात में मौसम ठंडक आ जाती है तो उस समय हम कौन सा फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में डालें, हिबिकस के प्लांट्स में, ताकि हमारा जो प्लांट्स है वो सालों भर फूल खिलता रहे, विंटर सीजन में भी हमारा प्लांट फूलों से लदा रहे। तो उसके लिए दोस्तों मैं यूज जो करती हूँ, मैं पिछले साल भी यूज की हूँ और इस साल भी यूज करके आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, वो है हमारे घर में ही मिलता है और वो है ये सरसों जो मसाले के रूप में हम यूज करते हैं। वैसे तो जो विंटर सीजन में हम यूज करते हैं जैसे सरसों की खली, वो भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर वो नहीं है तो आप ये सरसों ले सकते हैं जो मसाले के रूप में हम यूज करते हैं। तो इसको बनाने के लिए दोस्तों मैंने ढाई सौ ग्राम सरसों लिया है और इसको देखिए ये सूखा पीस लिया है, मिक्सी में मैंने पीस लिया है और ये एक पाउडर फॉर्म फॉर्म में हो गया है। इसको बनाने के लिए दोस्तों मैंने पाँच लीटर का बाल्टी लिया है। देखिए ये पाँच लीटर की बाल्टी है, उसमें ढाई लीटर मैंने पानी लिया है और ये ढाई सौ ग्राम मैंने ये पाउडर डाल दिया है, सरसों की पाउडर जो मैंने बनाई है वो डाल दिया है। और इसको डाल के दोस्तों दो तीन दिन तक ऐसे ही ढक के हम रख देंगे ताकि इसकी जो भी मॉइस्चर लिक्विड है वो बहुत अच्छे से डिकम्पोस्ट हो जाए। कोई भी प्लांट्स में फर्टिलाइज़र डालने के पहले दोस्तों उसकी मिट्टी की गुराई करना ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है कि उसमें जितने भी खर पतवार जमे रहते हैं वो तो निकल ही जाते हैं, साथ ही साथ हमारी मिट्टी हल्की भी हो जाती है पौधों की, और पौधों की रूट्स जो होती है उसमें उसमें बहुत ऑक्सीजन मिलता है, क्योंकि बारिश के बाद मिट्टी बहुत टाइट हो जाती है, इसलिए गुराई करना बहुत ज़रूरी है। तो मिट्टी को हल्का भी बनाना है और इसको ऑक्सीजन भी पहुंचाना है। और अब देखते हैं दोस्तों इसको तीन दिन बाद का ये आ, हमारा जो फर्टिलाइज़र डिकम्पोस्ट होने के लिए डाला था ये सरसों, वो बन के रेडी हो गया है। तो ये तीन दिन बाद का है, देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। इसको फिर से अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसमें ये ये हमारा ढाई किलो लीटर का है, तो इसको ढाई लीटर से हमें पाँच लीटर बनाना है। ये बहुत अच्छे से तैयार हो गया है तीन दिन से डिकम्पोस्ट होकर। तो इसको पाँच लीटर बनाने के लिए ढाई सौ लीटर और ढाई सौ ग्राम और ढाई लीटर और पानी इसमें डाल देते हैं दोस्तों। तो देखिए ये हमारा बन के तैयार हो गया है। और ये थोड़ा जो मैंने पाउडर फॉर्म में बनाया है वो थोड़े मोटे हैं, तो इसको मिट्टी में जब डालेंगे तो वो खुद ब खुद अपने आप मिट्टी में मिल जाएगा और डिकम्पोस्ट होके वो भी फर्टिलाइज़र के रूप में ले लेगा। तो ये मेरा डेढ़ लीटर का एक बर्तन है, एक जार है, और इसमें डेढ़ लीटर पा, पानी निकल अटता है। तो इसको मैंने आधे आधे लीटर सभी प्लांट्स में जितने भी गुड़हल हैं उसमें आधे आधे लीटर पानी डाल दूँगी। और ये बहुत अच्छा वर्क करता है। ये फर्टिलाइज़र मैं हर साल अपने गुड़हल के प्लांट में डालती हूँ। और मेरा वीडियो आप लोग देख सकते हैं पिछले साल की भी कि वो हमेशा दिसंबर जनवरी तक भी ऐसे ही फूल खिलता है। तो इस तरह छोटे बहुत केयर करके दोस्तों हम hibicus के प्लांट्स में सालों भर फूल ले सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन के घंटी के साथ, और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों।